नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है स्पोकन विद Sandy के सेशन नंबर 12 में। आज हम बात करेंगे five exam sentences plus one reading exercise. तो आज से मैं आप लोगों के लिए एक reading exercise और जोड़ने वाला हूं, आपको बहुत मजा आएगा और नए नए फ्लेवर के साथ हमारे सेशंस होंगे। तो स्वागत है आप सभी का five exam sentences plus reading exercise में। मैं फिर से आप सबको याद दिला दूं, स्पोकन विद Sandy एक स्किल बिल्डर कोर्स है। आप अंग्रेजी धारा प्रवाह बोल सकें, यह हमारा प्रयास है। इसके लिए आपको हमारे साथ कुछ महीने तपस्या करनी होगी, हमारे सारे सेशन देखने होंगे, हमारे दिए हुए इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने होंगे जोश के साथ, और आपको धीरे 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 खुद में एक परिवर्तन दिखेगा। समय के साथ होगा, तो कृपया पेशेंस रखें और सारे सेशंस देखने का प्रयास करें। वैसे इंडिविजुअल सेशन सब सेपरेट हैं, तो आपने सिर्फ एक सेशन अगर देखा तो उससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन अगर बाकी देख लेंगे तो फायदा निश्चित तौर पर होगा। ठीक है जनाब। तो आज से हम एक काम करेंगे, हर क्लास शुरू करने से पहले एक बार ऐसा प्यारा सा एक प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन का छोटा सा सबक हम सीखेंगे। तो आज का हमारा सही उच्चारण वाला शब्द है प्रोनंसिएशन। तो प्यारे साथियों, हमेशा याद रखिएगा, प्रोनंसिएशन की ये स्पेलिंग है प्रोनंसिएशन, और इसका जो उच्चारण होता है प्रोनंसिएशन, प्रोनंसिएशन। अब एक वाक्य पढ़ देता हूं, मेरे साथ साथ पढ़ेंगे। For the sake of God get the pronunciation of pronunciation right. भगवान के लिए प्रोनाउंसिएशन शब्द का प्रोनाउंसिएशन ठीक करो। तो इस शब्द को 10 बार अभी पढ़ें, प्रोनाउंसिएशन, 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 10 बार पढ़िए। नीचे के सेंटेंस को भी पढ़िए। ऐसा करके आप खुद की ट्रेनिंग करेंगे और ट्रेनिंग से ही बात बनती है। तो आपको अच्छा लगा ये नया एडिशन? क्या आप चाहेंगे आगे की सारी क्लासेस में शुरुआत हम ऐसे एक शब्द से करें? बता दीजिएगा तो मैं आगे की क्लासेस में लाऊंगा, नहीं बताएंगे तो मैं नहीं लाऊंगा। आज हम आ गए हैं five exam sentences पे। आप सभी अगर छात्र हैं या आप अगर माता पिता हैं तो आपने कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम तो दिए होंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं के संदर्भ में भारत में लोग कुछ चीजें अक्सर कहते हैं, बोलते हैं, सुनते हैं। ऐसी कुछ चीजें मैंने सेंटेंस के रूप में आज बनाई हैं, आपको बहुत मजा आएगा। हम ऐसे पांच इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस आज देखने जा रहे हैं और ये पांच सेंटेंसेस हम हिंदी अंग्रेजी दोनों में देखेंगे और उनके वेरिएशंस भी देखेंगे। ऐसा हम पांच करेंगे और हर पांच के पांच वेरिएशन भी दूंगा। बहुत मजा आएगा। तैयार हो? शुरू करें। आज का सेंटेंस नंबर वन आपके सामने है। आप मेरे साथ साथ इस सेंटेंस को पढ़ें।
I am preparing hard for the CAT and am hopeful of cracking it this time. I am preparing hard for the CAT, comma, and I am hopeful of cracking it this time. बहुत खूबसूरत वाक्य है, इसका अर्थ आपके सामने ही है। एक स्टूडेंट अपने दोस्त को बता रहा है कि मैं तो कैट की जो परीक्षा एमबीए के लिए होती है कड़ी तैयारी कर रहा हूं और इस बार तो इसे पास करने की उम्मीद भी कर रहा हूं। मेरे साथ पढ़िए, I am preparing hard for the CAT and I am hopeful of cracking it this time. दस बार पढ़ो इसको, पॉज करो, दस बार इस सेंटेंस को पढ़ो। थोड़ा लंबा सेंटेंस है इसलिए दस बार अच्छे से पढ़ो। अब ये सेंटेंस आपको क्लियर हो गया। स्पोकन विद Sandy की जो नोटबुक आपने बनाई है उसमें सेंटेंस अच्छे से लिख लेना। इसको आप बोल पाएंगे पूरा आप? वेरी गुड। इस सेंटेंस को आप ऐसा कैसा यूज कर सकते हैं, कैट की जगह कोई भी दूसरी एग्जाम रिप्लेस हो जाएगी। इस सेंटेंस से मैंने आपके लिए पांच वेरिएशंस निकाले हैं। ये जो एक मास्टर सेंटेंस हमने अभी देखा, इसमें से पांच छोटे छोटे प्यारे प्यारे वाक्य निकल कर आते हैं। वो पांचों देखते हैं, उनका हिंदी भी देखते हैं। I will prepare hard for the CAT and will clear it. पढ़ो मेरे साथ, I will prepare hard for the CAT and will clear it. पढ़ रहे हो ना? ओरिजिनल सेंटेंस, मास्टर सेंटेंस ये था, उसके पांच वेरिएशन निकाले। अब इसका पहले वाले का हिंदी क्या होगा बेटा? मैं कैट के लिए कड़ी तैयारी करूंगा और इसे पास कर लूंगा, या मैं कैट के लिए कड़ी तैयारी करूंगी और इसे पास कर लूंगी। ठीक है, पहला क्लियर। इसी मास्टर सेंटेंस का दूसरा वेरिएशन देखो बेटा, I will crack the CAT this year as I have prepared hard. आप देख रहे हैं अलग अलग तरह से हम ढांचे बना रहे हैं। मैं इस साल कैट पास करूंगा या करूंगी क्योंकि मैंने कड़ी तैयारी की है। आ गया समझ में? इसी मास्टर सेंटेंस का तीसरा variation, I am preparing hard and will crack the CAT exam. I am preparing hard and will crack the CAT exam. मैं कड़ी तैयारी कर रहा हूं, रही हूं और कैट परीक्षा पास करूंगा, करूंगी। चौथा variant, my preparations for the CAT are good and I will clear it. My preparations for the CAT are good and I will clear it. CAT के लिए मेरी तैयारी अच्छी हुई है और मैं इसे क्लियर कर लूंगा या कर लूंगी। और पांचवा variation, my hopes for cracking the CAT are high as I am prepared. CAT में सफल होने की मेरी उम्मीद अधिक है क्योंकि मैं तो तैयार हूं। क्या आपको पांचों वेरिएशन समझ में आए? मास्टर सेंटेंस ये था।
मैं आपको यह सिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि एक मूलभूत ढांचा अगर आपने समझ लिया, आप उससे बहुत सारे अलग-अलग ढांचे तैयार कर सकते हैं। तो आपने प्राइमरी स्ट्रक्चर बहुत अच्छे से देख लिया। I am preparing hard for the CAT and I am hopeful. वो अगली बार आई लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो प्रोनाउन जो है एक बार सब्जेक्ट को रेफर कर चुका है। तो I am hopeful of cracking it this time की जरूरत ही नहीं आएगी, and I am hopeful of cracking it this time. ये हमारा मास्टर सेंटेंस था। इस मास्टर सेंटेंस के हमने कितने वेरिएशन बना लिए बेटा? पांच वेरिएशन बना लिए, और ये रहे वो पांचों वेरिएशन। आ गया समझ में कैसे आप वेरिएशन क्रिएट कर सकते हो? बहुत बढ़िया। तो बोलते समय ये सब चीजें ध्यान में रखें और आप जिस सेंटेंस के साथ कंफर्टेबल हो उस सेंटेंस को यूज करें। पांचों का हिंदी भी क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया। आपको हमारा कोर्स अच्छा लग रहा है, अपने साथियों तक इस कोर्स को स्प्रेड करें। जो भी सेशन अच्छा लगे दोस्तों तक व्हाट्सएप से पहुंचाएं। आप सेशन में हम जो अलग-अलग सवाल पूछते हैं उनके जवाब कमेंट थ्रेड में जरूर दिया करें, उससे कमेंट थ्रेड लाइवली रहता है। याद रखिएगा, ये सेशन मैं जिस दिन बना रहा हूं और आपको दे रहा हूं यूट्यूब पे, उसके बाद 50 साल तक वैलिड रहेगा। ये सेशन कभी आउटडेट नहीं होंगे। These are evergreen sessions. ये जो पूरी सीरीज है जिसका आज 12वां सेशन है, आप आज से 50 साल बाद भी देखोगे तो ये उतना ही यूजफुल रहने वाला है। 50 थोड़ा ज्यादा बोल दिया, 10, 15, 20 साल भी काफी है। 50 इसलिए ज्यादा बोल दिया क्योंकि तब तक तो दिमाग में चिप्स आ जाएंगी, तो आपको अलग से अंग्रेजी सीखने की जरूरत ही नहीं होगी। क्या बात कर रहे हो सर? अरे हाँ सर। मास्टर सेंटेंस 2, मेरे साथ साथ बोलिए। Clearing a tough competitive exam is as much a state of mind, इसको अ कर देंगे, as that of thorough preparations. मेरे साथ फिर से पढ़ें। Clearing a tough competitive exam is as much a state of mind as that of thorough preparations. ये जो वर्ड है ना, इसको थोरो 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 मत करना, इसका हिंदी प्रोनाउंसिएशन है थर। थोरो नहीं होता है, थरो नहीं होता है, it is thorough. Thorough preparation, thorough यानी बहुत तगड़ा। तो हिंदी आपके सामने ही है, उसको पढ़ लीजिए अच्छे से। सेंटेंस को 5 बार पढ़िए। अब ये हमारा मास्टर सेंटेंस हो गया। आप वीडियो को पॉज करके सेंटेंस को 5 बार जरूर पढ़िएगा। इससे अब हम 5 वेरिएशन निकाल लेते हैं बेटा। पहला वेरिएशन क्या कहता है? A tough exam needs both preparation and mindset. एक कठिन परीक्षा के लिए तैयारी भी चाहिए, मानसिकता भी चाहिए, सही मानसिकता, दोनों की आवश्यकता है। A tough exam needs both preparation and mindset. आगे समझ में?
दूसरा वेरिएशन क्या है मास्टर सेंटेंस का? We must understand the nature of an exam to crack it. किसी परीक्षा को पार करने के लिए या पास करने के लिए उस परीक्षा की प्रकृति को समझना चाहिए। We must understand the nature of an exam to crack it. तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप इस साल कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं तो कमेंट थ्रेड में बताइए आप कौन सी एग्जाम दे रहे हैं, कितनी तैयारी हो गई, या आपने पिछले एक दो तीन चार सालों में कुछ अच्छी अच्छी एग्जाम्स दी हैं तो जरा उनके नाम बताएं, और अगर आपने वो सब पास की तो हमें जरूर जरूर बताएं, हमें बहुत अच्छा लगेगा। A tough exam needs a strong mindset to tackle. आपको समझ में आ रहा है कैसे एक मास्टर सेंटेंस से मैंने बहुत सारे छोटे छोटे प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने सेंटेंस बना लिए। ये कला आपको विकसित करनी है। एक कठिन परीक्षा से निपटने के लिए एक मजबूत मानसिकता की आवश्यकता होती है। Exams are not just about reading books thoroughly. परीक्षा का मतलब केवल किताबों को अच्छी तरह से पढ़ना नहीं होता है। Exams are not just about reading books thoroughly. पांचवा, a tough exam is designed to check your actual constitution. A tough exam, मेरे साथ साथ पढ़ो बेटा, जोर जोर से बोलो। A tough exam is designed to check your actual constitution. आपकी वास्तविक संरचना की जांच करने के लिए कठिन परीक्षा तैयार की जाती है। क्या आपको पांचों वेरिएशन समझ में आ गए? तो दोस्तों, जैसे जैसे आप एक सेंटेंस और उसके वेरिएशन देखते हैं और बोलते हैं उसको बार बार, आपके दिमाग में ये चीजें सेट होने लगती हैं। धीरे धीरे जब आप पब्लिक स्पीच के लिए जाएंगे या अपने बॉस से बात कर रहे हैं या अपने टीचर से बात कर रहे हैं या आप माता पिता अपने बच्चे से बात कर रहे हैं, आपको ये सब स्ट्रक्चर याद आने लगेंगे और आपको आश्चर्य होगा देख के कि कितनी अच्छी और रिच हो गई आपकी भाषा। कुछ महीने अपने आप को दीजिए, बिल्कुल भी निराश ना होए कि तुरंत अभी से हो जाए, ऐसा नहीं होता है, समय लगता है। तो प्लीज टेक योर टाइम। तीसरा मास्टर सेंटेंस आ गया दोस्तों, सेशन में मजा आ रहा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Working hard is not sufficient, but working smart is key to cracking tough competitive exams. कड़ी मेहनत के साथ साथ स्मार्ट तरीके से काम करना भी जरूरी है। Working hard is not sufficient, but working smart is key to cracking tough competitive exams. बोलिए, थोड़ा लंबा सेंटेंस है ना, इसलिए इसको अच्छे से बोलो, थोड़ी आपकी ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी हो जाएगी। बोलते जाओ, बोलते जाओ, बोलते जाओ, पांच बार बोलो, करत करत अभ्यास के, उसके बिना नहीं होगा बेटा। जितना बोलेंगे उतना टंग की प्रैक्टिस होगी, दिमाग की प्रैक्टिस होगी, मुंह की प्रैक्टिस होगी। करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है, बिना रुके बिना थके करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है, हो जाएगा। अभी तो कई महीनों तक पढ़ाऊंगा मैं अंग्रेजी, चिंता मत करो। अब इसके वेरिएशंस निकालें। A smart student works both hard and smart for an exam.
आ गया पहला सेंटेंस समझ में? तो एक स्मार्ट यानी चतुर छात्र परीक्षा के लिए कड़ी मेहनत और चतुरता दोनों से काम करता है। दूसरा वेरिएशन देखें, अ गुड एग्जाम टेस्ट्स, ये वर्ब हो गया क्रियावाचक, स्मार्ट्स ये नाउन है, as well as hard work. तो एक अच्छी परीक्षा जो होती है वो चतुरता और कड़ी मेहनत दोनों का परीक्षण कर लेती है। आ गया समझ में? Working hard is good but working smart is better. ये जो शब्द है इसका उच्चारण है बेटर। इसको बेटर बेटर ऐसा नहीं करना है, या बेटर बेटर ऐसा नहीं करना है, ये है बेटर। बैटर जो होता है वो तो कुछ और ही शब्द होता है अंग्रेजी का, इसका अर्थ बता सकते हैं आप मुझे बैटर का? तो तीसरा था मेहनत करना तो अच्छी बात है, लेकिन चतुरता से काम करना और अच्छी बात है। चौथे पर आ जाऊं। To clear a tough exam please work hard and also smart. कठिन परीक्षा पास करने के लिए कड़ी मेहनत करें और चतुर भी रहें कि किस दिशा में मेहनत करनी है। पांचवा, are you a hard worker? Then learn to work smartly too. Are you a hard worker? Question mark है बेटा, ध्यान रखना पंक्चुएशंस का। Then learn to work smartly too. क्या आप मेहनती हैं? फिर चतुर तरीके से काम करना भी सीख लें। कितने प्यारे पांच सेंटेंस हो गए। और ये कहां से निकला? इस मास्टर सेंटेंस से निकला। तो जब आप ये बार बार बोलेंगे, नोटबुक में स्पोकन विद Sandy के नाम से लिखेंगे, हर पेज पे ऊपर लिखेंगे जय श्री Sandy सराय नमः, तो आपको बहुत फायदा होगा। ऐसा गरुड़ पुराण में लिखा हुआ है। ये हो गए पांच। अगर आपको हमारे साथ पढ़ के लाभ हो रहा है तो आप अपनी गुरु दक्षिणा इस क्यूआर कोड के माध्यम से जरूर प्रेषित कर सकते हैं। हमारा डबल आशीर्वाद आपको मिलेगा। Your support means a lot. Support छोटा हो सकता है, सपोर्ट बड़ा हो सकता है, वो सेकेंडरी है। सपोर्ट सपोर्ट होता है, आपका प्यार उसमें झलकता है और वो हमारे लिए मायने रखता है। बहुत बहुत धन्यवाद। मास्टर सेंटेंस चार, The students who crack tough competitive exams often talk about how they felt down and out while preparing. बड़ा लंबा वाक्य आ गया कसम से, लेकिन डरने से क्या होगा, क्योंकि एक महापुरुष, भारत के बहुत बड़े फिलोसोफर, जिनको मैं भारत के टॉप पांच दस फिलोसोफर में मानता हूं, उन्होंने एक बार कहा था, जो डर गया समझो मर गया। होली कब है, कब है होली? तो उनकी बात मान लो, डरो मत। The students who crack tough competitive exams या competitive exams often talk about how they felt down and out while preparing.
कठिन प्रतियोगी परीक्षाओं को पास करने वाले छात्र बाद में बताते हैं कि कैसे कई बार तो वो बहुत निराश हो गए थे। आ गया सेंटेंस समझ में? अब इसके पाँच वेरिएशंस निकालूं। Feeling pessimistic is not something abnormal. कितना प्यारा सेंटेंस है। पेसिमिस्टिक यानी निराशावादी, एबनॉर्मल यानी अजीबो गरीब। फीलिंग पेसिमिस्टिक, ये पेसिमिस्टिक शब्द को दस बार बोलो तभी जाके ये जुबां पे चढ़ेगा। Feeling pessimistic is not something abnormal. Pessimistic का उल्टा क्या होता है बेटा? एंटोनिम क्या होता है? विलोम शब्द क्या होता है? कमेंट थ्रेड में जरूर बताना, और अगर हो सके तो आप जो इसका एंटोनिम है, विलोम है, उससे कोई वाक्य भी बना देना। आप जब कमेंट थ्रेड में इस तरह हमारे पूछे सवालों के जवाब देते हैं, अगर आपको जवाब आते हैं तो टेंशन नहीं लेना है, तो सौ लोग दूसरे उसको पढ़ते हैं, आपका ज्ञान आगे फैलता है, एक से दूसरे को मदद मिलती है, इसलिए मदद करने में संकोच नहीं न करना है। निराशावादी महसूस करना कोई असामान्य बात नहीं है। Even good students can have their weak moments. अच्छे छात्रों के भी कमजोर पल हो सकते हैं। Don't be scared if you feel defeatist at times. यदि आप कभी-कभी पराजित महसूस करते हैं तो डरो मत। The idea is to bounce back quickly after feeling low. निराशा की परिस्थिति से तुरंत वापस निकल आना ही असली खेल है। No student is permanently in a state of optimism. Permanently यानी हमेशा, चौबीसों घंटे तीन सौ पैंसठ दिन। कोई भी छात्र स्थायी रूप से आशावाद की स्थिति में नहीं रहता, ऊपर नीचे तो लाइफ में चलता ही रहता। कितने प्यारे पाँच सेंटेंस हैं ये, पाँचों तो मोटिवेशनल सेंटेंस हो गए, तो इनको आप लाइफ में यूज करो भैया, हमें खुशी होगी। प्यारे दोस्तों, अब हम आ गए हैं आज के हमारे अंतिम स्टेटमेंट नंबर फाइव पर, लेकिन इसको हम लें उससे पहले आपको हमारी हमेशा की सबक और सीख फिर से दे दें। नई नई अंग्रेजी सीखने वालों से निवेदन है, कृपया छोटे छोटे प्यारे प्यारे वाक्य बना के बोलना शुरू करें, हिचक डर निकल जाने तक। हर शब्द को साफ साफ बोले, उनके मुंह आधे शब्द वहां बात नहीं तो सामना समझ आया तो उसमें वो चल यहाँ से पहली फुर्सत निकल, मजा नहीं आएगा। आपका एक्सेंट जो है वो खूबसूरत है, अगर वो असमिया एक्सेंट है या काठियावाड़ी एक्सेंट है, कश्मीरी एक्सेंट है, तो वो तो भगवान की दी हुई आपको एक नेमत है, वो तो खूबसूरत बात है, उसको लेके परेशान मत हो। लेकिन अंग्रेजी शब्दों के जो अंग्रेजी उच्चारण है उन्हें ठीक रखें। ये बोलना कि भाई मैं तो असम का हूँ इसलिए मैं तो प्रोनाउंसिएशन बोलूँगा, ऐसी हठधर्मिता, मजा नहीं आएगा। सुनना सीखें, सुन सुन के बोलना सीखें, आपको बहुत फायदा होगा। पांचवा और अंतिम मास्टर स्टेटमेंट आया, इसके बाद एक reading exercise मैं अलग से लाया हूँ और आप मुझे बताना आपको अच्छी लगे तो कल फिर से लाऊँगा।
Competitive exams are not the end of the road. कितना प्यारा वाक्य है। Competitive exams are not the end of the road. मतलब प्रतियोगी परीक्षाओं से कोई जीवन थोड़ी खत्म हो जाता है, संभावना थोड़ी खत्म हो जाती फेल हो गए तो। हालाँकि भारतीय समाज में बीमारी है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को लोगों की जीत और हार का पैमाना बना दिया गया। बहुत गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इंसान इंसान रहेगा, एग्जाम में पास होगा कि नहीं। मैंने भारत की सबसे कठिन प्रतियोगी परीक्षाएँ पास की हैं। दसवीं में एनटीएससी की परीक्षा पास की, स्कॉलरशिप मिली जब तक पढ़ाई की तब तक। बारहवीं के बाद आईआईटी की परीक्षा निकाली, आईआईटी से शिक्षा ली, आईआईटी पास करके आईआईएम की परीक्षा निकाली, सारे आईआईएम में एडमिशन हुआ। और मैंने ये जाना और ये समझा कि ये परीक्षाएँ इंसान का माप नहीं हो सकती हैं। इंसानियत और एक अच्छा इंसान होना एक अलग चीज होती है, इन परीक्षाओं को क्लियर करना एक अलग चीज होती है। हमारे समाज ने दोनों को एक ही मान लिया और उस वजह से बहुत सारी बीमारियाँ पैदा हो गई हैं। तो इसलिए मैं अपनी ड्यूटी समझता हूँ कि आपको चेताते रहूँ। इसके पाँच वेरिएशन देखो बेटा। Life is not just about clearing competitive exams. बोलो बोलो बोलो, पाँच बार बोलो। और ये इसका अर्थ है, you can fail in exam and yet succeed in life. ऐसे कितने उदाहरण हमारे आसपास हैं। इसलिए हमेशा बेटा पॉजिटिव रहना। ये नहीं कि फेल हो जाओ, ये नहीं बोल रहा हूँ मैं। Do not let an exam decide your personality. और ये तो खासतौर पर माता पिता के लिए भी है। Let exams come and go, you be firm in your life. Competitive exams are just milestones in your life. आ गया समझ में? इस प्रकार से हमने आज के पाँच बड़े सेंटेंसेस देख लिए। अब ये मैंने सब एक पेज पे लगा दिए हैं और मैं चाहता हूँ कि आप ये पूरा का पूरा मेरे साथ अभी जोर जोर से पढ़ते हुए बोलें। शुरू करूँ क्या रे? इसके बाद reading exercise आने वाली है, यानी स्पीकिंग exercise आएगी। चलो इसको एक मिनट में कंप्लीट कर लें, बढ़िया रिवीजन कर लें। चालू हो जाओ बेटा। I will prepare hard for the CAT and will clear it. I will crack the CAT this year as I have prepared hard. I am preparing hard and will crack the CAT. My preparations for the CAT are good and I will clear it. My hopes for cracking the CAT are high as I am prepared. अच्छे से पढ़ पा रहे हो मेरे साथ? कुछ लोग अगर इस स्पीड पे नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आपने घबराना नहीं है। होगा होगा, करने से होगा। ये एक और महापुरुष है, उन्होंने बोला था।
A tough exam needs both preparation and mindset. We must understand the nature of an exam to crack it. बोलते चलो, बोलते चलो. A tough exam needs a strong mindset to tackle. Exams are not just about reading books thoroughly. याद रखना, थोरो नहीं होता है, thorough. A tough exam is designed to check your actual constitution. हो गया? आगे. A smart student works both hard and smart for an exam. A good exam tests smarts as well as hard work. यहाँ पे smarts noun के रूप में है. Working hard is good, but working smart is better. To clear a tough exam, please work hard and also smart. Are you a hard worker? Then learn to work smartly too. Feeling pessimistic is not something abnormal. मेरे साथ साथ बोलते चलो, ऐसा नहीं कि सो गए उबासी लेते हुए. Even good students can have their weak moments. Don't be scared if you feel defeatist at times. The idea is to bounce back quickly after feeling low. No student is permanently in a state of optimism. आ गया समझ में सबको? कोई दिक्कत तो नहीं? Life is not just about clearing competitive exams. बोलिए बोलिए बोलिए, मेरे साथ साथ बोलिए, घबराना नहीं है, कोशिश करें. You can fail in exam and yet succeed in life. Do not let an exam decide your personality. Let exams come and go. You be firm in your life. Competitive exams are just milestones in your life. अच्छे से पढ़ा आपने तो मैं आपके लिए तालियां बजा रहा हूं. Good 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 good. एक एक कदम आप आगे बढ़ रहे हो, अभी रियलाइज नहीं करोगे, कुछ महीने में जादू देखना. अब ये मैं आपके लिए स्पीकिंग एक्सरसाइज लाया हूं आपके कॉन्फिडेंस को डबल करने के लिए। मेरे साथ साथ आपको पढ़ना है, जोरों से पढ़ना है। My name is के आगे अपना नाम ऐड कर देना। तो शुरू हो जाओ। Hi, my name is Sandeep Manudhane and I am a curious reader of Indian history. बस ऐसे पढ़ते चलो मेरे साथ साथ। I just learned something nice about the Indian Constitution. Would you be interested in it? Thank you. Let me begin. पढ़ रहे हो ना? The Constitution of India is its organic law. It is the supreme body of law. All other laws must comply with its spirit and nature. Otherwise, they will be called unconstitutional. लंबा शब्द है अनकॉन्स्टिट्यूशनल। पांच बार पढ़ो इसको। बूंद बूंद से घड़ा भरेगा, करत करत अभ्यास के, ध्यान रखना। The constitution is huge but not static. It can evolve with time. How can it? Well, the parliament can bring amendments and changes can be done. That is permitted under Article 368. पढ़ लिया? बोल लिया?
I was often surprised to see the huge size of the Constitution. Then I realized that it is so because detailed administrative provisions too are inbuilt into it. Otherwise, it would be smaller. अब खत्म करें हमारी speaking exercise. So a beautifully modern, flexible yet strong and egalitarian constitution is Indian Republic's strength. Egalitarian बहुत कठिन शब्द है। इगैलिटेरियन का मतलब होता है समता मूलक, समता परक, सबको एक बराबर लेवल पे लाने का प्रयास करने वाला, इगैलिटेरियन। फिर से पूरा पढ़ते हैं। So a beautifully modern, flexible yet strong and egalitarian constitution is Indian Republic's strength. We are proud to have it and will strive to strengthen it. Do you agree with me? तो प्यारे दोस्तों, कैसी लगी स्पीकिंग एक्सरसाइज? कल वापस लाऊं अगली एक दूसरा टॉपिक, कंफर्म करना तो लेकर आऊंगा। इसी के साथ आपको हम फिर से याद दिला दें, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो और आपको भारत का सर्वश्रेष्ठ अंग्रेजी सिखाने वाला कोर्स चाहिए, english cracker course, 100 sessions, पौने दो घंटे का हर सेशन है, इससे बेहतर और इससे डीप कोर्स नहीं बनाया गया है। आज के आज enrol करें और आपको 6 महीने में ये कोर्स आप कर पाएंगे। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अंग्रेजी, कैट हो, मैट हो, एक्सएटी हो, यूपीएससी हो, गवर्नमेंट एग्जाम्स हो, सारी अंग्रेजी इसमें कवर होती है। मैंने पूरे 100 सेशंस लिए हैं, आप कॉन्फिडेंस के साथ enrol करें, उसकी लिंक कमेंट थ्रेड में दी है। Spoken with Sandy free course है और फ्री कोर्स रहेगा, ये चलता रहेगा अलग से, ये अलग चीज है। इसी के साथ आज का Session 12 यहीं समाप्त करते हैं। याद रखिएगा, अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक ये फ्री सेशन पहुंचाएं और आज हमने जो जो सवाल पूछे उनके उत्तर देना बिल्कुल ना भूलें। कल मिलेंगे आपके साथ Session 13 में। नमस्कार।